अब लेकुम फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो माई यूट्यूब चैनल उमीद है आप साब लोग हर्याट से होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं मलाई बोटी सबसे पहले हम लेंगे बॉनलेस्टिकन हाफ के जी हमने लिया बॉनलेस्टिकन वन टीस्पून हमें डालेंगे अब मुषाफ schemes ब्लैक पेपर के नमंग कर अब हम इसमेर डालेंगे रहे हम जरूरत जितना आप लोग तो वन टीस्पून हम इसमेर अदालेंगे जाव ड़निया पाउदर कब या अब इसमेर डालेंगे 50 अब हम इसमेर डालेंगे कोपरा अब हम इसमें टू टेबस्पून ओयल डालेंगे अब हम इसमें टालेंगे टू टेबस्पून मलाई अब हम इसमें डालेंगे वन टेबस्पून घी अब इसके बाद हम इसे अच्छे से तरीके से मिक्स करेंगे लाइब आपने सेशे से मिक्स करने लाएं ताके मिक्स्टर डालेंगे वह अब इसे ट्राइब कि लिए अब इसके बाद हम इसके टिक्सूर की तरफ चलेंगे आप आप यह जूरूर्ण की ज़िए का मलाई बोटी बहुत थी मज़े की और इस कलर भी बहुत अच्छा है लग आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर और बैर रइट करनके बटन को प्रेस करना मत बूलें, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके रुजाना आपको कोई ना कोई वीडियो असानी से मिल जाए, प्याम्ट हो गे हैं हमने जो मैरीनेशन के लिए रखा था अब हम इसके टक्ट्टर की तरफ चलेंगे एक हमने पैन लिया उसके निर हम हाफ टेबल स्पून जह है आप यह अलेंगे अब हम इसे थोड़ा सा गरम करेंगे अब तेल जो है वो गरम हो चुका है थोड़ा थोड़ा उसके बाद हम इसके इनर जो है दो अदद मैश के वह प्यास टालेंगे इसको हम मिक्स करेंगे इसको हमने ब्राउन नहीं करना है इसका सिर्फ हमने जो है वो कच्छा पन हतम करना है अब इसके अंदर डालेंगे अब इसके अंदर डालेंगे अब अब इसके मिक्स करेंगे उसके बाद हम इसे 15 – 20 मिर तक लो फेम पे पकने के लिए रख देंगे दम पर 15-20 में के लिए हमने से दम पर रखा था अब दम से हटा दिया अब यह हमारी जो मलाई भोटी है वो त्यार हो चुकिए बहुत ही टेस्टी और इसका जो है बहुत प्यारा सा कलर आ चुका है अब हम इसके उपर दन्यामर्चे गार्णिशिंग के लिए डालेंगे गार सूरती और जादा भर जाती है हमारी जो मलाई भोटी की रेसिपी ती वो त्यार हो चुकी है अगली वीडियो तेखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और वाल आइकन के बटन को प्रेस करना माद भूलें और महीं इतरा से आप सबको चांद रात और मुबारिक अला हापिस